नमस्कार दोस्तों, अभी हम Pragati Maidan में आए हुए हैं और यहाँ पे भारत मंडपम में Aatmanirbhar Bharat Utsav जो कि तीन जनवरी से लेके दस जनवरी तक है और ये हॉल नंबर वन से लेके सिक्स तक में है। तो अभी हमने एंट्री की है और अब हम हॉल नंबर वन की तरफ बढ़ रहे हैं और फिर आगे मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पर क्या-क्या लगा हुआ है। और ये बहुत ही अच्छा ये शो हो रहा है भारत मंडपम, जिसका नाम पहले Pragati Maidan था, अब उसका नाम भारत मंडपम कर दिया गया है। और इस भारत मंडपम में हम लोग अभी गेट नंबर वन से इंटर किए हैं और जो कि भैरव मार्ग पे है इनका, और उससे अब हम जा रहे हैं एक से लेके छः तक और फिर वहाँ हम बताएंगे आपको कि अभी हम किस गेट से इंटर करेंगे। ओके, ये इसके फुल डिस्क्रिप्शन लगे हुए हैं यहाँ पे। Wide range of textile and handicrafts by master craftsmen, weavers of small and micro industry, products by urban self group, showcasing the excellence and the diversity of the product under the One District One program, Product Program. The beauty of North Eastern Tribes, P M Svanidhi Street Vendors Cuisine, ये सारी चीज़ें हैं। और ये जो सपोर्टेड बाय बहुत सारी मिनिस्ट्री हैं, सिविल एविएशन है, डॉनर है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, food processing, house and urban, ministry of M S M E, ministry of railways, ministry of justice and empowerment, ministry of steel, ministry of textile, ministry of tribal affairs, department of defence production and department of production of industry and internal trade, internal trade and other ministries. ये अट्रैक्शंस हैं। अब हम उस तरफ चल रहे हैं और आपको फिर हम दिखाएंगे। ये अब हम आ गए हैं हॉल नंबर वन, Aatmanirbhar Bharat का ये गेट नंबर वन का एंट्री। और यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी लोग अंदर जा रहे हैं, चूँकि ठंड का मौसम है। सरिता जी भी आई हुई हैं। और ये सेल्फी स्टैंड देख सकते हैं, नया भारत का ये सेल्फी स्टैंड। और ये डी पी I T, उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग, जिसको अंग्रेजी में promotion of industry and internal trade बोलते हैं, ये ये पेवेलियन है। अब इस पेवेलियन में हम अंदर चल रहे हैं और आपको दिखाते हैं कि भारत कैसे आत्मनिर्भरता की ओर बढ़ता चला जा रहा है। और हम अभी पांचवी इकोनॉमी में हैं और बस बहुत जल्द हम तीसरे नंबर पर विश्व की इकोनॉमी में पहुंचेंगे। उसी की यह झलक है, देखिए आप। आइए चलते हैं अंदर। देखिए इनका ये हॉल है डी पी I T का, और ये आपको D P I T pavilion का इंफॉर्मेशन डेस्क ये बना हुआ है, मैं आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत यह रिसेप्शन का एरिया, वोकल फॉर लोकल। ये आगे सेल्फी पॉइंट भी बना हुआ है, बहुत सुंदर सेल्फी पॉइंट उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग के द्वारा। ये मेक इन इंडिया का देखिए बहुत ही अच्छा ये काउंटर सेल्फी का, और ये देखिए बहुत ही अच्छा फोटो आया हुआ, बहुत सुंदर। अब हम आगे की तरफ चल रहे हैं, फिर आपको अंदर दिखाएंगे। ये देखिए रोबोटिक इन्वेस्ट इंडिया का ये रोबोटिक बॉट, बहुत सुंदर। देखिए काफ़ी सारे लोग व्यू का आनंद ले रहे हैं, बहुत सुंदर। ये आप देखिए, ये हमारे देश की आन बान और शान, ये एलिफेंट, ये कश्मीर का ये पेवेलियन है, लूम्स ऑफ कश्मीर।
से है सर कन्नौज पर।
हर्ष जी क्या है, हरियाणा से हैं?
हाँ जी, हरियाणा नहीं sir, Kannauj perfume.
अच्छा, Kannauj, Uttar Pradesh, very good.
जी
बताइए कुछ।
सर, ब्रांड हमारा उत्तर प्रदेश का है, we are from Kanpur and ये जिगराना है हमारा, लॉन्च हुआ है last year nine two thousand twenty two में न्यूयॉर्क सिटी में। और जो हमारे परफ्यूम्स बनाते आ रहे हैं तो वो नाइनटीन हंड्रेड इलेवन से। तो सर जो हमारा ब्रांड है इसमें जो हम लोगों ने लोगो लिया है जेड we are, इसका संस्कृत में होता है जिगराती, जिगराना, उससे लिया गया है। जिगराती मीन्स होता है टू स्मेल। तो जो ये लिया है वो एलिफेंट्स की आ, करते हैं गॉडेस सामने उस तरीके से, और जेड लोगो लिया है उससे।
ये इनका लोगो, एलिफेंट जब झुका के अपना अभिवादन अभिवादन स्वीकार करते हैं लोगों का, उसी तरह का इनका ये लोगो बना हुआ है, बहुत सुंदर। क्या प्राइसिंग रखी है आपने?
सर थ्री एम एल का है, यहाँ पे डिस्काउंट चल रहा है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड और टेन एम एल का thirty eight hundred.
हम्म Thirty eight hundred का है आपका टेन एम एल का।
Vikas Khanna, Bharat and Kannauj.
Vikas Khanna,
Kannauj represent करता है सर कन्नौज को, जहाँ से हम लोग परफ्यूम एंड इतर्स बनाते हैं।
हम्म
Bharat and Vikas Khanna.
Vikas Khanna, very good, so nice Harsh.
Thank.
On bamboo,
Some bamboo leaf tea.
uh, why not? If you people are here, so we have to take.
बहुत सुंदर ये बैम्बूज के इनके प्रोडक्ट, और ये बैम्बू लीफ का भी ये tree as a sample taste करा रही हैं। ये देखिए कितना अच्छा कलर है इसका, बिल्कुल ग्रीन टी की तरह ये कलर। अब पीने के बाद पता लगेगा कि क्या टेस्ट है।
वो नहीं देखती है शफिया के, उसको सब पता रहे।
So nice. ये अभी हम एकल के स्टोर पे आए हैं। ये बहुत ही सुंदर स्टोर, और ये आप देख सकते हैं ये सारी साड़ियाँ जो हैं ये बनारस की खड्डी पे जो बुनाई होती है, और इसके बारे में अभी हमको जन गर्ग साहब ने बताया। अभी मैं गर्ग साहब से भी आपका परिचय कराता हूँ, और उनकी मैडम भी हैं। और ये गर्ग साहब की लड़की है ईशानी, वो उसने ये स्टार्टअप शुरू किया है, बहुत ही लाजवाब। और अभी हमारी वाइफ ने बताया कि उसने ये वाली साड़ी बनारस में ख़रीदी थी ट्वेंटी नाइन थाउजेंड की, और तो उनकी मतलब गर्ग साहब की वाइफ ने पूछा कि कितने में ली, तो इन्होंने बताया, तो उन्होंने कहा कि हमने भी प्राइस ट्वेंटी नाइन रखा हुआ है। तब आप सोचिए कि बनारस में जो ट्वेंटी नाइन में मिल रहा है और आपको मेला में भी ट्वेंटी नाइन में मिल रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि ये जो स्टार्टअप में जिसने भी इनकी लड़की ने जो स्टार्टअप शुरू किया है कितनी मेहनत कर रही है। आइए अब हम उनकी मम्मी से मिलवाते हैं आपको। हेलो मैम, कैसा लग रहा है आपको यहाँ पे?
बहुत अच्छा, हमें ये प्लेटफॉर्म बहुत ही पसंद आ रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है।
हम्म
हमें अपने ब्रांड की ब्रांडिंग करने के लिए चांस मिल रहा है and we are very happy to come here. And सब इनको यहाँ पे इन्होंने जो भी पूरी फैसिलिटीज़ और जो भी इन्होंने पूरा अरेंजमेंट्स किया, this is really really good.
तो अभी आप क्या क्या यहाँ पे दिखा रही हैं अपने इस स्टॉल में?
हम यहाँ पे अपना पूरी साड़ीज़ की कलेक्शन है हमारी, हैंडमेड और प्योर कतान साड़ीज़ की, और प्लस हमने अपना सूट का कलेक्शन भी यहाँ रखा हुआ है जो कि मेरी पूरी डॉटर ने ही डिज़ाइन करके पूरा सारा इनकॉर्पोरेट किया है।
हम्म हम्म वेरी गुड। हम्म हम्म क्या प्राइस स्टार्टिंग से लास्ट का क्या प्राइस आपने यहाँ पे रखा हुआ है?
और सब हमारे saris start from seventeen thousand and it goes till thirty five thousand.
Seventeen thousand, thirty five thousand. तो thirty five thousand वाली साड़ी कौन सी है आपकी?
Yeah and this is like thirty four, thirty three, thirty four, and we are giving ten percent discount in this.
four का ये है आपका discount here.
And again this is again thirty three thousand.
This is thirty three thousand. This is all basically khaddi साड़ियाँ जो कतान पे बनती हैं और एक ही पीस बनती हैं ये।
Yeah, and this is again, and it took three months to make one piece.
हाँ, एक साड़ी बनने में ये कतान के सिल्क की साड़ी ये तकरीबन कितना तीन महीने लग जाते हैं।
This is again thirty three thousand.
हाँ, ये भी थर्टी थ्री थाउजेंड की ये साड़ी है, बहुत ही लाजवाब। और ये बेसिकली ये जो साड़ियाँ हैं ये अपने यहाँ जब कोई फंक्शन होता है, शादी हो, पूजा हो, कोई भी संस्कार हो, तो उसमें महिलाएं बहुत अच्छे से पहनती हैं। और बनारस की साड़ी तो आज से नहीं, पता नहीं सदियों से बहुत आर्टिस्टिक रही हैं। ये बहुत ही अच्छा एकल का। चलिए आगे फिर हम चलते हैं और फिर मुलाकात होती है। डिज़ाइन गाथा की कृतिका के पास खड़े हैं और अभी इनसे हम बात करते हैं। ये देख सकते हैं आप कितनी सारी चीज़ ये लेके आई हैं, रियली मार्वलस और ब्यूटीफुल। तो अब कृतिका जी आप बताइए कि आप क्या क्या लेके आई हैं।
These are cotton का हाथ से बुना हुआ yoga mat. So outdoor yoga mat, complete six feet by two and half feet का साइज है इसका। Perfect for doing yoga in your garden outdoors and it is machine washable, कोई स्टोरेज का टेंशन नहीं है। ऑफ कोर्स आपकी स्किन पे कॉटन फील होगा। Then we have block printed.
And what is the price of this mat?
Here we are selling it in fifteen fourteen nine nine, one four nine nine,
Four one four nine nine. Okay, this is all inclusive. I mean some discount is there.
all inclusive.
This is the price here.
This is the discounted price here, all inclusive, G S T included.
Okay, very good.
Then these are all block printed bed covers.
बहुत अच्छा डिजाइन, ये देखिए, ये बनाना शेप का, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही लाजवाब।
Then
ये अठारह सौ से लेके पच्चीस सौ के बीच के रेंज का ये है, डबल बेड का ये इनका हैंडलूम का ये बेड शीट।
वो बेसिकली कॉटन का जो फैब्रिक होता है उसको ट्रीट करके ये पेपर बनी हुई है। ये वुड पेपर बनी है।
वाह, कॉटन यार्न को ट्रीट करके ये बना है,
पेपर में ink pen, gel pen, ball pen किसी भी चीज़ से ब्लॉटिंग नहीं होगी, जो इशू होती है मैट पेपर।
ब्लॉटिंग नहीं होगी। ये बहुत ही बढ़िया चीज है आपकी।
और और यहाँ पे आप देखेंगे तो हैंड एम्ब्रॉयडरी करी हुई है, प्रॉपर पेस्टेड।
हम्म बहुत लाजवाब। और क्या प्राइस रखा है आपने
ये sir seven seven hundred fifty rupees से सिक्स फिफ्टी रुपीज़ के range.
के रेंज में है? तो ये अभी जो आप दिखा रहे हो ये this is seven hundred.
This is seven fifty. ये देखिए बहुत काम काम हाँ हाँ जूट में भी है,
अच्छा, जिसमें ज़्यादा वो आपका हैंडीक्राफ्ट यूज़ किया हुआ वो महंगा है, और जिसमें कम है। अच्छा, जूट वाला कितने का है?
जूट वाला सर सिक्स हंड्रेड।
सिक्स हंड्रेड का है जूट वाला। बहुत बढ़िया,
बहुत डिज़ाइन है हमारे पास, ऑलमोस्ट ट्वेंटी डिज़ाइन।
बहुत डिज़ाइन, वेरी गुड, बहुत सुंदर।
ये एम्ब्रॉयडरी हमारी ये वॉल आर्ट में भी है।
हम्म बहुत सुंदर, बहुत ही बढ़िया। ये वॉल आर्ट का देखिए आप, बड़ा अच्छा एम्ब्रॉयडरी इन्होंने किया हुआ है कृतिका जी ने। बहुत सुंदर Kritika ji, God bless you. आप लोग इसी तरह से करिए काम। चलिए, thank you. ये देखिए किसान से the best of India, बहुत सुंदर पहाड़ी हनी। कितने का है पहाड़ी हनी
सर ये अभी वन फिफ्टी इसकी एम आर पी है, डिस्काउंट चल रहा है, फिफ्टीन परसेंट इनॉग्रल डिस्काउंट लगाया हुआ है।
और कितने का है ये?
ये अभी एम आर पी इसकी वन सेवेंटी फाइव है।
अच्छा, कहाँ की मेक है ये?
ये उत्तराखंड की है सर, मल्टी फ्लोरल हनी है ये।
उत्तराखंड की।
ये हमारा एक फार्मर प्रोड्यूसर ग्रुप होता है हर जगह का, तो ये त्रिशूली है उत्तराखंड का फार्मर प्रोड्यूसर ग्रुप, तो वहीं से प्रिक्योर करा है हमने, बीच में कोई मिलावट नहीं हो रही है, कुछ नहीं, सीधे आप तक आ रहा है ये।
अच्छा, हाँ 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 हाँ, वेरी गुड वेरी गुड, कोई मिलावट नहीं है, वेरी गुड, बहुत सुंदर। और ये सब सारी दालें हैं, पहाड़ की दालें हैं।
ये दालें हैं सर पहाड़ की, पहाड़ी उड़द है, पहाड़ी नौरंगी दाल है। ये एक ही पेड़ में नौ रंग की दाल लगती है।
वाह,
हाँ तो इसकी, हाँ एक ही पेड़ की दाल है, इसमें नौ रंग की दाल लगती है।
अच्छा, अरे एक ही पेड़ में, वाह वाह,
और ये मुंशारी का राजमा है, इसे आपको दो आठ घंटे भिगोने की ज़रूरत नहीं है, दो घंटे भिगोइए, गेस्ट आ रहे हैं बना के खिला दीजिए, गली होगी, बढ़िया टेस्ट है इसका।
हम्म हम्म और वाह, बहुत सुंदर,
वहाँ का एग्रो क्लाइमेटिक कंडीशन इतना अच्छा होता है कि वहाँ के टेस्ट आप तक सीधे पहुँचते हैं यहाँ पहाड़ों की।
बहुत सुंदर। हम्म
तो पहाड़ी उड़द हो गया, रागी आटा, मडवे का आटा सर, और मिलेट की बहुत चल रही है, तो मिलेट के सर देखिए नाश्ते हैं,
हम्म अरे वाह, ये सारी मिलेट्स के प्रोडक्ट बहुत सुंदर।
मिलेट्स के प्रोडक्ट्स हैं।
क्या प्राइस रेंज रखा है आपने?
इसका सर आज हमारा डिस्काउंट चल रहा है तो सारे वन टेन के हैं, ये आपको सेवेंटी फाइव का, सेवेंटी का ही।
अच्छा, वेरी गुड, बहुत लाजवाब।
तो प्रिजर्वेटिव बिल्कुल नहीं है इसमें, सारा मिलेट बेस्ड है।
हम्म
ये इनकी खासियत ये है सर, इनमें ऑयल कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है, तो जो नॉर्मल कैलिफोर्निया आलमंड है उससे तो काफ़ी ज़्यादा हाई हाई इन ऑयल होता है ये।
ऑयल कंटेंट उससे ज़्यादा होता है।
तो वो आप फाइव हंड्रेड लीजिए, ये टू फिफ्टी लीजिए, वो हो जाता है।
हम्म
और इसमें हाईली न्यूट्रिशन तो न्यूट्रिशन तो बहुत हाई है, अपने देश की पहचान।
बराबर हो जाता है। यही अपने देश की पहचान है। अब कैलिफोर्निया तो कैलिफोर्निया है और टाइम लगता है।
वो आने में भी कितना टाइम लगता है, केमिकली प्रोसेस होता है, इसमें कोई प्रोसेसिंग नहीं है, सीधे बारह घंटे में आपको वो पैक करके ड्राई करके आप तक पहुंच जाता है, वैक्यूम पैक करके पहुंचा।
हम्म हो जाता है। वेरी गुड, बहुत सुंदर
किसान से भी वही चीज़ें पैक कर रहा है जो इंडिया में बेस्ट।
पैक हो रहा है। और उसमें भी हमारे देश का आत्मनिर्भर भारत जो अब धीरे धीरे हर चीज़ में डिपेंडेंस डिपेंडेंसी ले रहा है, बहुत ही।
फोर्टी परसेंट।
ये दे ये स्टार्टअप इंडिया का ये बेसिकली ये काउंटर, सेल्फी काउंटर है और यहाँ सारे लोग इंफॉर्मेशन देने के लिए बैठे हुए हैं। वेब स्क्रीन, आप इस पे जितने प्रोडक्ट्स यहाँ पे लगे हुए हैं उसको ये अभी स्वाइप करके दिखाएंगे क्या क्या चीज़ दिखती हैं।
So guys, this is a leap motion activity. ये सेंसर यूज होता है एग्जीबिशन में।
हम्म
आपको किसी भी प्रोडक्ट को विजुअलाइज करना है और चला के देखना है। मैं यहाँ पे हैंड अपना जेस्चर यूज कर रहा हूँ और आगे पीछे से मैं मूव कर सकता हूँ। और ये टच पैनल है, आप इसे चेंज भी कर सकते हैं।
हम्म वाह, ये देखिए कितना अच्छा, बहुत बढ़िया।
ये नेक्स्ट प्रोडक्ट आ गया है, मैं इसको होल्ड करना चाहता हूँ और आगे पीछे से मैं इसे होल्ड कर
ये हाथ से ये दिखा रहे हैं और जो जो प्रोडक्ट यहाँ पे आया हुआ है ये हाथ से, और आप उसको स्वाइप करिएगा तो ये नेक्स्ट होता चला जाएगा।
then next, ये नेक्स्ट है, ये बुनयादी।
वेरी गुड। जैसे अगर आप याद करिए जब सांप गांव में सांप की मदारी के जब खेल दिखाते थे तो वो मुट्ठी यूं करके तो सांप उस पर डांस करता था। यही चीज़ अभी हमारे भाई साहब दिखा रहे हैं, जहां ये अपनी मुट्ठी को दिखा रहे हैं, ये स्वाइप होता चला जा रहा है। वेरी गुड, बहुत सुंदर, लाजवाब काउंटर और लाजवाब डिस्प्ले और बताने का तरीका भी बहुत ही लाजवाब। Thank you. हाँ हूँ संचयिता बसोली आर्ट, ये बहुत ही अच्छा लगा हुआ। और ये मैम भी बहुत कलरफुल ड्रेस पहनी है, जैसा कि इनका प्रोडक्ट है उसी तरह से कलरफुल मैम और स्माइलिंग फेस। और ये इनका कितना अच्छा प्रोडक्ट इन्होंने लगाया हुआ है। ये आप देख सकते हैं, ये वॉल क्लॉक ये मूव करता हुआ, बहुत ही बढ़िया, बड़ी अच्छा डिज़ाइन। मैडम क्या प्राइसेस रखी हैं?
सर ये अलग अलग प्राइस रेंज में है। ये घास से बनी हुई चीज़ें हैं जो हमारे ये, हाँ जी, और ये मेड इन जम्मू है।
हम्म अच्छा, घास से बनी हुई।
हम बेसिकली हमारे जम्मू के हैंडीक्राफ्ट को रिवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं।
अच्छा, कर रहे हैं, हाँ हाँ
तो जैसे ये वॉल क्लॉक है, ये आपका ट्वेल्व हंड्रेड का है।
हम्म हम्म
और ये भी आपका जो राउंड है, हम लोग इसको बिन्ना बोलते हैं।
हाँ बिन्ना, अच्छा,
बिन्ना जो आपका मैट्स होते थे, सिटिंग मैट्स, जो कोई गेस्ट आते थे हम उनको बैठने के लिए देते थे।
हम्म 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 बैठने के लिए देते थे।
अब कोई बैठता नहीं है तो हम लोग इसको वॉल डेकोर या वॉल क्लॉक या टेबल मैट जैसे करते हैं। और जैसे आप पेंटिंग्स भी देख रहे हैं, ये बसौली आर्ट है।
हम्म अच्छा,
Basohli art is basically seventeen century old art style.
Oh very good.
पहाड़ी मिनिएचर पेंटिंग्स हैं ये। और इसकी खासियत क्या होती है, ये साइड फेसिंग के होते हैं, आपका फ्रंट फेसिंग नहीं होता है।
हम्म हम्म साइड फेसिंग नहीं होता है।
और इसकी जो आईज होती है वो आलमंड शेप में होती हैं। और जो बॉर्डर्स होते हैं आपके रेड कलर्स के बॉर्डर होते हैं।
ओ
आप पिचवाई और कांगड़ा ऑलमोस्ट सिमिलर होता है, बट ये इसमें आप देखिए ब्राइट कलर्स यूज करते हैं।
वेरी गुड। हम्म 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 हम्म
और ये सारा हमारा अभी जी I tagging भी मिला है, इसको मिल गया है बसौली आर्ट।
मिल गया। अरे वाह। तो आप लास्ट टाइम अभी जो जी आई का यहाँ फेयर लगा था उसमें आप नहीं आई?
मैं नहीं थी, हमारी दूसरी टीम थी।
टीम आई थी, आए थे लोग।
हाँ जी, बसौली के आए थे, आए थे, बिल्कुल आए थे सर।
वेरी गुड, बहुत सुंदर। तो यहाँ आने पर आपको कैसा लग रहा है मैम?
बहुत अच्छा है सर, बहुत अच्छा है सर, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस।
बहुत अच्छा लग रहा है। और आप लोग वैसे भी आत्मनिर्भर भारत की एक एक कण मिला के इतना बड़ा हमारा देश बढ़ता जा रहा है, ये बहुत ही सुंदर, लाजवाब।
बिल्कुल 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 sir.
So nice ma'am, thank you, thank you.
Thank you sir, thank you.
ये प्रिया जैन जी का है रिसिन आर्ट, और ये प्रिया जैन जी बैठी हुई हैं और ये देखिए उनका रिसिन आर्ट। प्रिया जी कुछ बताइए अपने रिसिन आर्ट के बारे में।
तो जो रीजन होता है वो एक लिक्विड सॉल्यूशन रहता है जो सॉलिडिफाई हो जाता है।
हम्म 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 हम्म
तो इसमें आपको छोटे से लेके बड़ा फुल होम रूम डेकोर मिलेगा। आप कुछ भी कस्टमाइज भी करवा सकते हो। इसमें प्रिजर्वेशन भी होती है, जैसे कोई भी फूल हो गया, बाहर ख़राब हो जाता है, कीड़े लग जाते हैं, तो हम उसको ऐसे लाइफ टाइम के लिए आपके लिए प्रिजर्व करके रख सकते हैं कि आपकी मेमोरी हमेशा आपके पास रहे।
वेरी गुड, बहुत ही अच्छा प्रिया जी।
हाँ जी।
तो क्या इसका प्राइस आपने रखा हुआ है?
प्राइस डिफरेंट प्राइसेस है।
हाँ
छोटे आ, अगर कीचेन से शुरू करें तो छोटी कीचेन से बड़ा फुल होम रूम डेकोर है, पचास रुपए से शुरू होता है।
हाँ हम्म
बाकी बजट आपका जो भी रहे, हम बजट के अकॉर्डिंग भी
उसके हिसाब से आप कर देते हैं। चलिए, बहुत ही अच्छा प्रिया जी। ये वीर सिंह जी का वुडन आइटम्स ये आप देख सकते हैं, बहुत सुंदर ये कलरफुल आइटम्स। कहाँ से आए हैं वीर सिंह जी आप? दिल्ली से ही हैं? कौन से इलाके से? बदरपुर। वाह, चलिए बहुत अच्छा आपका आर्टिस्टिक ये वुडन आइटम्स का जो सामान है। और ये बड़ा बड़ा अच्छा फिश एकदम गुनगुनाता हुआ, बहुत सुंदर।
आप ही पकड़ लीजिए भाई।
<laughs> क्या प्राइस है इस फिश का? वन थाउजेंड है। चलिए बहुत बढ़िया है, लाजवाब। ये देखिए, वाह, ये चिड़िया का बड़ा अच्छा देख सकते हैं आप दाना <laughs> बहुत सुंदर। ये जो फेयर लगा हुआ है आत्मनिर्भर भारत, ये तीन जनवरी से दस जनवरी तक सुबह दस बजे से शाम आठ बजे तक का ये प्रोग्राम चल रहा है। बहुत ही बढ़िया, लाजवाब। अब ये देखिए यहाँ पे आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप के ये सारे प्रोडक्ट, ये सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय का ये पूरा यह स्टॉल है
बनारसी साड़ी।
और ये सारी बनारसी साड़ियाँ यहाँ पे लगी हुई हैं, ये आप देख सकते हैं, बहुत ही लाजवाब कलरफुल ये दुपट्टा है, कलरफुल दुपट्टाज, बहुत ही बढ़िया। ये चंदेरी दुपट्टा है। कहाँ का है आपका भाई साहब?
ये इंदौर।
आप इंदौर से, वाह। ये सब साड़ियाँ कहाँ की हैं?
ये हम भागलपुर से माल तैयार कराते हैं।
अच्छा, आप भागलपुर से तैयार कराते हैं। तो ये भागलपुरी सिल्क सारा,
जी हाँ।
और अपने मध्य प्रदेश का चंदेरी नहीं है,
मध्य प्रदेश का चंदेरी है, उसकी कॉस्ट बहुत होती है, यहाँ कस्टमर खरीद ही नहीं सकता है।
खरीद नहीं सकता है।
ये ट्वेल्व थाउजेंड का है मैडम।
ये देखिए मणिपुर इम्फाल का ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट, ये कान में बांधने वाला ये मफलर कलरफुल, और ये <laughs> बहुत बढ़िया, और प्राइस भी रिजनेबल है, ज़्यादा नहीं है, साढ़े पाँच सौ का है, बहुत ही सुंदर है। और ये देखिए यहाँ पे ये ये किस चीज़ से बना हुआ है ये बैग्स?
ये वाटर water reach reach
हाँ, water water raise, जो वाटर रेज का ये प्रोडक्ट है। ये देखिए कितना प्राइस है इसका बाबू?
इसका अलग अलग रेंज में आएगा।
हाँ हाँ, मिनिमम मैक्सिमम
शुरू से ये स्मॉल साइज से टू फिफ्टी से शुरू होगा।
स्मॉल साइज टू फिफ्टी और बिग साइज
बिग साइज बिना एम्ब्रॉयडरी के नाइन फिफ्टी तक आएगा।
बिना एम्ब्रॉयडरी के नाइन फिफ्टी और एम्ब्रॉयडरी वाला
एम्ब्रॉयडरी वाला बारह सौ।
बारह सौ। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। तो ये जो प्रोडक्ट है आपका, तो ये इम्फाल में किसी पार्टिकुलर जगह पे ये घास होती है?
हाँ जी,
कौ, कौन से ज़िले में होती है ये?
ये हमारे इम्फाल के थौबाल डिस्ट्रिक्ट में होता है।
कौन सी डिस्ट्रिक्ट?
थौबाल।
थौपाल डिस्ट्रिक्ट में ये घास होती है और आप लोग वहाँ से वहाँ आप कॉन्ट्रैक्ट दे के आप बनवाते हैं वहाँ पे। वेरी गुड, बहुत ही अच्छा, बहुत ही सुंदर, ये देख सकते हैं आप, बहुत बढ़िया। चलो thank you. ये टीकमगढ़ से लोग आए हैं, बहुत ही बढ़िया। ये आप देख सकते हैं, ये सब ब्रास का आइटम, बहुत ही बढ़िया। ये दीपक कितने का है?
ये सब पच्चीस सौ रुपये,
पच्चीस सौ। और ये जो भगवान जी की जो मूर्तियां हैं
चार पाँच सौ से स्टार्टिंग है।
चार पाँच सौ से स्टार्टिंग है। बहुत सुंदर।
और ये जो शंख है आपका
ये सर पचपन सौ रुपये का है।
पचपन सौ का है। वाह, बहुत अच्छा।
इसमें विष्णु जी का दस अवतार का चित्र बने हुए हैं।
इसमें विष्णु भगवान का चित्र भी बना हुआ है, ये आप देख सकते हैं।
इसको टांग भी सकते हैं, पीछे लॉक भी बना है।
टांग भी सकते हैं। हाँ, पीछे कश्मीर का स्टॉल, तरह तरह की चीज़ें कश्मीर की, वुलन्स आइटम, बहुत बढ़िया। ये आप देखिए कलरफुल साड़ियाँ।
ले लीजिए ना मैम प्लीज।
ये सब किस प्राइस की हैं दोस्त,
कौन सी? ये वाली ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड।
कहाँ की हैं ये?
ये गुजरात बंदेज,
अच्छा, बंधेज है ये। वाह,
बंधेज है।
ये पूरा पूरी साड़ियाँ गुजरात की ही हैं। और आपका कहाँ पर है ऑफिस?
दिल्ली पश्चिमपुरी, दिल्ली पश्चिम,
हाँ, Delhi में,
प्राइस क्या है?
बारह हजार पाँच सौ।
बारह हजार पाँच।
दिल्ली पर। ये देखिए हाथी का डिज़ाइन जो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का है, ये भी बंधेज है।
ये कलमकारी भी है, कलम
ये कलमकारी पेंट, ये कहाँ की, किस जिले की है? गुजरात की कलमकारी।
सुरेंद्र नगर।
अच्छा, सुरेंद्र नगर की है ये कलमकारी पेंटिंग। ये पच्चीस हज़ार की ये साड़ी, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही खूबसूरत, कलरफुल। चलिए, Bollywood suits only eleven ninety nine. आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे आइटम्स सब जगह लगे हैं। ये सब दुपट्टाज हैं हैंडमेड। कितने कितने का है ये सब? ये ब्लैक वन
ये ब्लैक वाला सर वन थाउजेंड का आएगा।
वन थाउजेंड का है। कहाँ, गुजरात का है? पंजाब फुलकारी, पंजाब फुलकारी का ये कलरफुल ड्रेसेस, बीकानेर का। यस। आपका कहाँ का है? गुजरात। कौन से जिले का?
ये अमरेली
अमरेली से हैं। क्या है ये, चादर है और रजाई है, सब है।
रजाई है, सब
क्या प्राइस रखा है
नॉर्मल प्राइस है, पंद्रह सौ से स्टार्ट है हमारा।
इसका? पंद्रह सौ। तो अंदर में क्या कॉटन डला है या फाइबर डला है?
फाइबर फाइबर
फाइबर वाला है। पंद्रह सौ से स्टार्ट है डबल बेड। और आखिरी कितने का है?
बेडशीट है, रजाई है। लास्ट आपको पड़ेगा ये पैंतीस सौ तक।
पैंतीस सौ तक। और उसमें बेडशीट भी है। बेडशीट्स का क्या प्राइस है?
बेडशीट सर हमारा सोलह सौ से स्टार्ट।
सोलह सौ से। और कहाँ तक?
पच्चीस सौ तक है।
पच्चीस सौ तक। चलिए, thank you. आपका स्टॉल कहाँ का है? पंजाब। वाह, ये पंजाब में इस तरह की बंडी बनती है क्या? हाँ, कितने की है वो? बारह सौ की। बहुत अच्छा ब्लैंकेट, ब्लैंकेट है या चादर है ये? इसको वुलन चादर बोलेंगे हम। आपके यहाँ ब्लैंकेट बोला जाता होगा, लेकिन ये वुलन चादर है। बहुत ही बढ़िया, लाइट वेट में है। क्या प्राइस है इसका भाईजान? पच्चीस सौ का है। बहुत बढ़िया।
साबिर।
गुलाम साबिर साहब बनारस के कहाँ, पीली कोठी से आए?
नहीं नहीं, भेलूपुर।
भेलूपुर से आए। अरे वाह, ये सब आपका गुलाम साबिर साहब का ये सारा प्रोडक्ट।
ये वाला मैम, ये आठ हज़ार पाँच सौ की आएगी, इसमें थर्टी परसेंट डिस्काउंट हुआ है।
आठ हजार पाँच सौ में थर्टी परसेंट।
तो ये कौन सी है, खड्डी वाली है वो?
जी जी, सब हैंडलूम की आएंगी। कुछ कुछ मशीन की रहती है, जैसे सस्ते कस्टमर जो आते हैं उनको चाहता है तो उसके लिए भी रखना पड़ता है।
हम्म, रखना नहीं नहीं तो, तो मेल से तो सब कुछ रखना ही पड़ेगा।
हाँ, उसके लिए ज़रूरी है।
नहीं, अच्छा लगाए हो तुम, बढ़िया।
ये इस वक्त देखिए लेटेस्ट में चल रहा है टिश्यू की।
हम्म, देखिए लीलन टिश्यू का ये आइटम, और प्राइस क्या है इसकी?
ये चार हज़ार पाँच सौ,
ये चार हज़ार पाँच सौ की है और ये छः हज़ार पाँच सौ की।
ये छः हज़ार पाँच सौ,
इसको क्या बोलते हैं?
ये टिश्यू में आएगा।
टिश्यू में है, प्योर टिश्यू है, ये प्योर टिश्यू है।
इसमें टिश्यू
बहुत अच्छा गुलाम भाई।
हमारे पास एक जमावार में आएगा ये साड़ी,
एक जामावार की भी साड़ी देख लीजिए, ये दिखा रहे हैं।
फैंसी जमावार में।
हाँ
ये साड़ी का कलर किसी के पास नहीं मिलेगा।
अच्छा, बहुत बढ़िया। ये कलर पूरे बाज़ार में नहीं है अवेलेबल, ये इनका दावा है और बहुत ही अच्छा कलर है। क्या है प्राइस जामावार की?
ये आठ हज़ार पाँच सौ की आएगी।
आठ हज़ार पाँच सौ की है। और साइज़ क्या है? छः मीटर, साढ़े छः मीटर ब्लाउज लेके।
ये साढ़े साढ़े छः मीटर ब्लाउज लेकर साढ़े साढ़े पाँच मीटर की रहती है।
और डिस्काउंट क्या है इसके ऊपर?
Thirty percent.
Thirty percent. साढ़े छः हज़ार का बताया आपने, और थर्टी परसेंट साढ़े आठ हज़ार का और थर्टी परसेंट डिस्काउंट।
ये साढ़े आठ हज़ार।
कितने का बैठ गया?
ये आपको तकरीबन वही पाँच हज़ार का पड़ जाएगा।
पाँच हज़ार का बैठ गया।